गुड मॉर्निंग साथियों, और अभी हम लोग रिकॉर्डिंग को शुरू करते हैं। और अभी फ़िलहाल जो है ना, उम्मीद है कि आप लोगों ने ढंग से पढ़ लिया होगा एंशियंट हिस्ट्री को भारत के। और आज जो है ना, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो पहले इसको ढंग से एक बार पढ़ लीजिए, क्योंकि यहाँ से जो मैं टेस्ट के जैसा दे रहा हूँ सिस्टम, यहाँ से आपको एक आध क्वेश्चन जो है ना वो देखने को मिलेगा। पहले ढंग से एक बार घोट लीजिए, याद कर लीजिए, इसके बाद ही टेस्ट में आइए, टेस्ट के इसमें। तो ये दो है। सबसे पहले तो मैं प्रमुख स्थल और उत्खननकर्ता को लूँगा मैं, जिससे कई बार क्वेश्चन आ जाते हैं तो एक आध नंबर का आपको बेनिफिट हो जाएगा। और ये भी क्वेश्चन आते हैं कि कौन सा धातु कहाँ से आयात किया जाता था। तो ये दोनों क्वेश्चन जो है ना, खास करके सिंधु सभ्यता जो है उसे संबंधित ये क्वेश्चन है, प्रमुख स्थल और उसके उत्खननकर्ता। तो हम लोग इसको देखेंगे, ठीक है ना। तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले सबसे पहले कुछ बेसिक सी इन्फॉर्मेशन दे दूं कि हम लोग जानते हैं कि सिंधु सभ्यता जो था उसका विस्तार कहाँ से कहाँ तक था, नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट कहाँ तक था। तो सबसे पहले अगर हम नॉर्थ को लें तो नॉर्थ में हमारा जो कश्मीर है अभी फ़िलहाल, मांडा, पुराना नाम उसको हम लोग बोलें तो मांडा कश्मीर तक था। अब इधर देखें, अगर ईस्ट साइड हम लोग देखें तो उत्तर प्रदेश जो है आलमगीरपुर वहाँ तक था। और अगर साउथ देखें तो दायमाबाद महाराष्ट्र में था। और अगर वेस्ट को हम लोग लें, अगर वेस्ट को हम लोग लें तो वेस्ट में कहाँ तक था, पश्चिम की तरफ अगर हम लोग बढ़ना शुरू करें तो सुतका गेंडोर पाकिस्तान तक जो था ये था। अब जो प्रमुख स्थल और उत्खननकर्ता कौन थे, अगर जैसे हम लोग हड़प्पा की बात करें तो हड़प्पा में कौन से उत्खननकर्ता थे, तो हड़प्पा में थे दयाराम साहनी, दयाराम साहनी, ठीक है ना। ये कई बार ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, पूछते हैं कई बार। दयाराम साहनी, इन्होंने कब उत्खनन किया था, इसका उत्खनन का वर्ष था 1921। और कौन सी नदी के तट पर है, तो यह है रावी नदी के तट पर। और अभी वर्तमान अगर क्षेत्र को हम लोग देखें तो मोंटगोमरी जिला पंजाब का है, जो पाकिस्तान में, पाकिस्तान वाला पंजाब है, वहाँ पर ये पड़ता है, ठीक है ना। तो दयाराम साहनी ने इसकी खोज की थी। नॉर्मली कौन से साल में की थी और कौन से नदी के किनारे है, कौन से नदी के किनारे है कई बार आता है, तो ये रावी नदी के किनारे है। अगर मोहनजोदड़ो की बात करें तो मोहनजोदड़ो की खोल खोज किसने की थी, ये की थी राखाल दास बनर्जी ने, राखाल दास बनर्जी ने। देखिए, सबसे पहले इसको घोट लीजिए सारे को, फिर यहाँ पर जो है ना, जैसे जैसे मैं बता रहा हूँ तो मेरे से पहले बताइए कि ये होगा ये होगा ये होगा, और तब इसके बाद अपना स्कोर चेक करिए, तब सीखेंगे। तो इसके उथन उत्खनन का वर्ष था 1922 सिंधु नदी के तट पर ये खोजा गया, और ये लड़काना जिला जो है इसका पड़ता है सिंध, और ये भी पाकिस्तान में है, सिंध पाकिस्तान में ही है, एक प्रांत है। सुतका गेंडोर सुतका गेंडोर जो है ना, इसकी खोज की थी आर एल स्टाइन ने। आर एल स्टाइन, इसकी खोज थी आर एल स्टाइन ने। कौन से साल में की थी? 1927 में की थी। नदी था दास्क, और कहाँ पर? तो बलूचिस्तान में। बलूचिस्तान भी पाकिस्तान का एक प्रांत है। आजकल वो अलगाववाद, काफ़ी अलगाववाद का हवा चल रहा है वहाँ पर, और थोड़ा सा जो है सीपेक को लेकर के भी है ना, जो वहाँ पे कई सारी समस्या हैं। यानी चाइना जो अपना रोड बना रहा है उस एरिए में, बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के तहत, उसका काफ़ी ज़्यादा विरोध हो रहा है वहाँ पर। तो इन सब कारण से जो है ना, खास करके वो चर्चा में है बलूचिस्तान। चान्हुद्रो को हम लोग देखें, चान्हुद्रो की खोज की थी गोपाल मजूमदार ने। किसने की थी? गोपाल मजूमदार। गोपाल मजूमदार ने इसकी खोज की थी। कौन से साल में की थी? ये की थी 1931 में, और ये भी सिंध, सिंधु नदी के किनारे है ये, और ये सिंध पाकिस्तान में जो है ये पड़ता है। बलूचिस्तान में जो खोजा गया था सुतका गेंडोर, ये पड़ता है दास्क नदी के किनारे, ठीक है, दास्क नदी के किनारे पड़ता है। कालीबंगा को हम लोग ले तो कालीबंगा की खोज की थी, दो थे कालीबंगा के खोज करने वाले, एक थे बी के थापर, बी के थापर, और दूसरे थे, और दूसरे थे बृजवासी लाल, बृजवासी लाल, है ना। इन दोनों ने कालीबंगा की खोज की थी। कालीबंगा जो है वो उन्नीस सौ तिरपन में उसकी खोज हुई थी, घग्गर नदी के किनारे हुई थी, और यह है हनुमानगढ़ राजस्थान में। राजस्थान में है। काले रंग की चूड़ियों के कारण जो है ना इसको कालीबंगा कहा जाता है। जुते हुए खेत वगैरह के साक्ष्य मिले हैं वहाँ पर। फिर हम लोग देखते हैं कोट दीजी। कोट दीजी की खोज किसने की थी? कोट दीजी की जो खोज की थी वो की थी फजल अहमद ने। फजल अहमद ने, ठीक है ना, फजल अहमद ने खोज की थी। और कोट दीजी को हम लोग देखें तो कोट दीजी कहाँ पर है? तो ये है खैरपुर, ये भी सिंध पाकिस्तान में पड़ता है। उन्नीस सौ तिरपन में इसकी खोज हुई थी। अब रंगपुर, रंगपुर में तो भूलने वाला बात ही नहीं है। रंगपुर की खोज की थी रंगनाथ राव ने।
रंगनाथ राव ने, ठीक है ना, रंगनाथ राव ने इसकी खोज की थी। और कब की थी? उन्नीस सौ तिरपन चौवन में की थी। नदी है मादर और ये काठियावाड़ गुजरात में इसकी जो है खोज की थी, काठियावाड़ गुजरात। फिर हम लोग देखते हैं लोथल को। रंगपुर को हमने देख लिया, रंगपुर के बाद देखते हैं रोपड़ को। रोपड़ की खोज किसने की थी? रोपड़ की खोज की थी यज्ञदत्त शर्मा ने। यज्ञदत्त यज्ञदत्त शर्मा ने यज्ञदत्त शर्मा ने खोज की थी। कब की थी? तो उन्नीस सौ तिरपन से छप्पन के बीच की थी, सतलज नदी में। इसका जगह जो है वो है रोपड़, पंजाब। अब हम लोग बात करते हैं लोगत लोथल की। लोथल की खोज तो लोग जानते ही होंगे, ये इसके हैं। लोथल की भी खोज की थी रंगनाथ राव ने ही। रंगनाथ राव ने लोथल की खोज की थी और रंगपुर की भी। तो लोथल में रंगनाथ राव ने उन्नीस सौ सत्तावन अंठावन में खोजा था। ये भगवा नदी के किनारे है, अहमदाबाद गुजरात में। अब हम देखते हैं आलमगीरपुर। आलमगीरपुर की फिर खोज किसने की थी? तो ये की थी यज्ञदत्त शर्मा ने। यज्ञदत्त शर्मा, भाई किसने खोज की थी? यज्ञदत्त शर्मा ने। कब की थी? उन्नीस सौ अंठावन में। कहाँ पर की थी? नदी है हिंडन और ये कहाँ है? मेरठ, उत्तर प्रदेश। अगर बनवाली को हम लोग दें तो बनवाली की खोज की थी आर एस बिष्ट ने। आर एस बिष्ट, भाई हिंदी में भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। कई बार इंग्लिश में लिखने का मन करता है तो लिख देता हूँ मैं। बनवाली की खोज की थी आर एस बिष्ट ने। कब की थी? उन्नीस सौ चौहत्तर में। नदी है रंगोई और वर्तमान संबंधित क्षेत्र कौन सा है? तो ये हिसार हरियाणा का है। फिर धौलावीरा को लें तो धौलावीरा की भी खोज किसने की थी? ये आर एस बिष्ट ने की थी, ठीक है ना, आर एस बिष्ट ने की थी। उन्नीस सौ पचासी से नब्बे के बीच में की थी। नदी का तो कुछ अता पता नहीं है, ये कच्छ गुजरात में है, ठीक है। भाई इसमें से कितने याद थे और कितने सही किए ये कमेंट बॉक्स में बताना। और हम लोग जो है यहाँ पर सीधे आगे बढ़ते जाएंगे। अभी जैसे कि ये चलो ये हमने तो देख लिया प्रमुख स्थल और उत्खननकर्ता को, और बस अभी देख लेते हैं धातु और आयात स्थल दोनों को देख लेते हैं। सीधा देखते हैं तो देखते हैं लाजवर्ण मणि। लाजवर्ण मणि जो है इसका आयात कहाँ से होता था? तो इसका होता था बदखसा से। बदखसा, ठीक है। बदखसा कहाँ पर है? ये बदखसा अफगानिस्तान में है। ये भाई अफ़गानिस्तान है बदखशा, यहाँ से लैपिस लजुली यानी लाजवर्ण मणि का जो है आयात होता था। देखिए अगर कोई मेंस का क्वेश्चन यूपीएससी में बनता है ना तो वहाँ से भी काफ़ी पॉइंट्स मिल जाते हैं एंशिएंट हिस्ट्री का, जहाँ से आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं इसको उत्तर लेखन में। अभी पिछली बार मैं जब उत्तर लेखन कर रहा था तो उसमें हमने देखा था खास करके मौर्यन आर्ट को। तो मौर्यन आर्ट के लिखते समय हमने दो लाइन में बताया था कि कैसे हड़प्पा के समय में कुछ जो है चीज़ें डेवलप हुई थी, कुछ आर्किटेक्ट डेवलप हुए, लेकिन जब वैदिक युग आया तो वो आर्किटेक्ट उतना सिग्निफिकेंट नहीं रहा, उतना महत्वपूर्ण भी नहीं रहा। और बाद में जब मॉडर्न टाइम आया तो उस समय किस तरह से जो है आर्ट फॉर्म और बाकी जो है पिलर्स, स्तूप वगैरह किस तरह से बने, तो वो हमने वहाँ पे देखा था। तो अगर आपके पास अगर बढ़िया अगर कंटेंट रहेगा तो मेंस में आप अच्छा कर पाएंगे, इंटरव्यू के लिए कॉल आ जाएगा। इसलिए कोई भी चीज़ पढ़िए थोड़ा ध्यान से पढ़िए। कई बार उत्तर लेखन में हम पीछे भी जा कर के एक अच्छा उत्तर हम लोग लिख सकते हैं, थोड़ा पीछे जा कर के एक बढ़िया उत्तर तैयार करते हैं। मेंस में मेरे हमेशा ही अच्छे मार्क्स आए हैं, इसलिए मैं हमेशा अच्छी सलाह दे सकता हूँ यहाँ पर। अब बात करता हूँ सोना की, ठीक है ना। तो सोना जो था उसके लिए कोलार फे, फेमस है। कोलार कहाँ पर है ये? कर्नाटका में। भाई के जी एफ एक मूवी भी आई है, देखी होगी लोगों ने, ठीक है ना। तो कोलार गोल्ड माइंस काफ़ी पहले से है, के जी एफ कोलार गोल्ड माइंस के नाम पर ही है। फिर हम लोग आगे बात करते हैं टिन की। टिन, टिन का भी आयात होता था, तो कहाँ से आयात होता था? अफगानिस्तान से और ईरान से भी टिन का आयात होता था। अफगानिस्तान और ईरान दोनों से क्या है, टिन का आयात होता था। अब है स्टेटाइट। स्टेटाइट जो है वो कहाँ से मंगाया जाता था? तो स्टेटाइट मंगाया जाता था ईरान से। अब बात करते हैं गोमेद की। भाई गोमेद है, गोमेद कहाँ से मंगाया जाता था? भाई गोमेद, गोमेद मंगाया जाता था सौराष्ट्र से। सौराष्ट्र, सौराष्ट्र कहाँ पर है? ये है गुजरात में। आगे बात करते हैं तांबा की। भाई तांबा सबसे शानदार और सबसे पुरानी धातु। भाई तांबा, आज भी हम लोग तांबे के बर्तन में पानी पीते हैं ना, कहाँ से आया ये तांबे के बर्तन में पानी पीने से ये बेनिफिट होता है, वो बेनिफिट होता है। अरे भाई हमारी जो पहले धातु थी वही तांबा थी, तो हमने, हमारे पूर्वजों ने भी पहले तांबा को ही देखा है। तो तांबे के साथ उनका जो आकर्षण है समय के साथ वो ख़त्म नहीं हुआ, नई धातुएं आती गई, लेकिन तांबा जो है वो काफ़ी ज़्यादा लोगों में प्रिय रहा। तो तांबा के लिए जो है ना आज भी फेमस जगह है खेतरी। आज से नहीं, सैकड़ों हज़ारों सालों से खेतरी से ही तांबा जो है निकाला जा रहा है। खेतरी कॉपर माइंस राजस्थान, देखा है मैंने उस जगह को, काफ़ी लंबा चौड़ा एरिया है, काफ़ी न्यूज़ में भी रहता है कई बार। फिर हम लोग बात करते हैं फिरोजा। फिरोजा कहाँ से मंगाया जाता था? तो ये मंगाया जाता था फारस से।
और फिर संगमरमर के भी शौकीन थे लोग, ठीक है ना। संगमरमर कहाँ से आता था? आज भी वहीं से आता है, जाहिर सी बात है राजस्थान से आएगा, राजस्थान से संगमरमर आता था। तो आप यहाँ से और भी इंफॉर्मेशन देख सकते हैं कि जैसे ये इन्फॉर्मेशन मिल जाती है कि उस समय भी लोग कितने शौकीन थे कि धातु जो है, और ख़ास करके धातु के साथ साथ जो और खनिज है, धातु तो पूरा नहीं बोलेंगे, और जो खनिज है उसको वो अलग अलग जगह से मंगाते थे और उसका इस्तेमाल करते थे अपने निर्माण प्रक्रिया में। तो आप देखिए वैदिक युग से पहले एक नगरीय सभ्यता विकसित हुई थी, जहाँ पे लोग आभूषण बनाने में, जहाँ भवन बनाने में, जहाँ सौंदर्य प्रसाधन में और सजावट में लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। किस चीज़ के इस्तेमाल कर रहे हैं? तो नई नई चीज़ों की। तो इंद्रगोपमणि, इंद्रगोपमणि की हम लोग बात करें तो ये कहाँ से आता था? ये आता था भड़ौच से। भड़ौच, भड़ौच कहाँ पर है? ये है गुजरात में। भड़ौच गुजरात से जो है इंद्रगोप मणि का जो है वो इस्तेमाल होता था। तो ठीक है, इसमें कितने सही हुए आप एक बार देख लीजिएगा। आंसर राइटिंग की मैं कोशिश करूँगा कि आंसर राइटिंग मैं शुरू करूँ। यहीं तक एकेडमिक्स था, आप यहाँ से चाहें तो आप छोड़ सकते हैं वीडियो को। मेरी तो थोड़ी सी मजबूरी है कि मुझे कुछ बातचीत करने की आदत है, एकदम सिंगल रहता हूँ तो कोई है नहीं बातचीत करने वाला, तो यही एक माध्यम मुझे लगता है जिसके ज़रिए मैं कुछ बातचीत कर लेता हूँ। और कमेंट्स मैं सभी के पढ़ता हूँ, मुझे बहुत कमेंट्स पढ़ना मुझे बहुत अच्छा लगता है। कल का दिन काफ़ी थकान भरा था, कल मैं दो मिनिस्टर से साहब से मिला था और मैं अभी अपने खास करके कैरियर को लेके बहुत ज़्यादा संवेदनशील स्थिति में हूँ। जैसे यूपीएससी में होता है ना कि अगर आप कुछ मार्क्स से रह जाते हैं तो सेकंड लिस्ट में समायोजित होने के पूरे चांस रहते हैं। BPSC ने इस तरह के ऑप्शंस नहीं दिए हैं, ऑप्शंस देना चाहिए, कोशिश करना चाहिए कि BPSC इस तरह के ऑप्शंस दे दे। ईजिली तो नहीं मिलेगा, थोड़ा सा इसके लिए सरकार पे दबाव बनाया जाए तो वो देंगे इस चीज़ को। तो मेरी यही कोशिश रहेगी कि सरकार के ऊपर में दबाव बनाया जाए। सरकार के ऊपर ऐसे दबाव बनेगा कि देखिए, एक तो जो बड़ी संख्या में स्टूडेंट्स हैं उनका यूनियन नहीं है, यूनियन रहना चाहिए। और अभी कोविड प्रोटोकॉल के नाम पर जो है ना कोई बड़ा जो आंदोलन है वो भी नहीं हो सकता। लेकिन आजकल हमारे पास एक मीडिया है, हमारे पास एक मीडिया है सोशल मीडिया, तो हम लोग यहाँ से एक बड़ा जो आंदोलन है, बड़ा आंदोलन को हम लोग शुरू कर सकते हैं। और फ़िलहाल क्या है ना कि आप जितने लोग हैं वो जुड़ जाइए, और जो लोग इसको सुन रहे हैं वो सब इच्छा करें तो इसको लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए।
और अच्छा नहीं लगे तो डिसलाइक भी कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। अगर अच्छा लगे तो लाइक कर, करिए इसको। और एक बड़ा जो है ना आंदोलन खड़ा खड़ा करने की ज़रूरत है ताकि जो स्टूडेंट्स के जो हित है ना वो सुरक्षित रहें, क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जिनका ये लास्ट अटैम्प्ट होगा और उस अगर एक्स्ट्रा सीट्स अगर नहीं निकालती है अगर BPSC तो उनकी एज निकल जाएगी। फिर ये जो सीट्स है लगभग 200 के करीब करीब सीटें खाली रहेगी, उसको फिर आग, अगले में जोड़ेंगे वो, तो जो नए लोग हैं उनको तो बेनिफिट हो सकता है कि हो, उतना बेनिफिट नहीं होगा क्योंकि फिर वो वैसे ही है जो सीटें खाली रहेगी उसके अगेंस्ट में BPSC फिर वैकेंसी वैकेंसी ऐसे ही वैकेंट वैकेंट सीटें को रखती है। तो इसको लेके थोड़ा सा लड़ाई का ज़रूरत है, सब लोग यूनाइट होइए और इसको लेके वो करिए कि जो इंटरव्यू तक पहुंचते हैं लोग उनको कहीं सरकार जो है वो समायोजित करे, स्कूल के टीचर बना दे, उससे स्कूल की क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा सुधरेगी। चलिए अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।